Hello friends, welcome to Gurukul classes. जैसा कि आपको पता है कि हम यहाँ प्रैक्टिस सेशन अपना लेके चल रहे हैं। मार्केट में जितनी भी बुक्स अवेलेबल हैं उन सारी बुक्स की जितने भी modal paper हैं वन बाई वन करके उस सारी बुक्स के modal paper को हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं ताकि आपकी अच्छे से अच्छे प्रिपरेशन हो सके और आप अच्छे से अच्छे नंबर पा सके। तो चलिए टाइम वेस्ट न करते हुए यहाँ पे अपने क्वेश्चन को डिस्कस करना शुरू करते हैं।
देखिए हमारा क्वेश्चन शुरू हो रहा है एक सौ छिहत्तर नंबर से। देखिए पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सिंधु सभ्यता की जानकारी सर्वप्रथम किस विद्वान ने दी थी? तो जानते रहिएगा सिंधु सभ्यता की जानकारी सर्वप्रथम दिया था चार्ल्स मैसन ने। तो चार्ल्स मैसन देखिए कहाँ है, देखिए ए नंबर पे ही मिल गया है चार्ल्स मैसन, तो ए नंबर को हम क्लिक कर देंगे। एक सौ सतहत्तर नंबर पे देखिए क्वेश्चन आया हुआ है, संगीत के सात स्वरों का उल्लेख सर्वप्रथम किस ग्रंथ में मिलता है? तो जानते रहिएगा संगीत के सात स्वरों का उल्लेख सर्वप्रथम मिलता है सामवेद में। तो सामवेद देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर बी, तो बी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। एक सौ अठहत्तर नंबर देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि जैन परंपरा के अनुसार जैन धर्म में कुल कितने तीर्थकर हुए? तो जानते रहिएगा जैन परंपरा के अनुसार जैन धर्म में कुल चौबीस तीर्थकर हुए हैं। तो देखेंगे चौबीस कहाँ है, देखिए ऑप्शन नंबर डी में है, तो डी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। एक सौ उन्यासी नंबर पर देखिए क्वेश्चन आया है, महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश दिया। तो महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? तो जानते रहिए उन्होंने अपना प्रथम उपदेश दिया था सारनाथ में। सारनाथ देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर बी, तो बी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। एक सौ अस्सी नंबर पे देखिए क्वेश्चन आया है, गुप्त वंश का संस्थापक था। तो गुप्त वंश का कौन संस्थापक था? तो जानते रहिए गुप्त वंश का संस्थापक था श्री गुप्त। तो श्री गुप्त देखिए कहाँ आया है, ऑप्शन नंबर बी, तो बी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। देखिए हमारे यहाँ पे अस्सी नंबर तक क्वेश्चन हो गया है, इसके बाद इक्यासी बयासी तिरासी सारे क्वेश्चन आने हैं, लेकिन ये चूंकि पेपर आपको जूम करके दिखाया गया है इसलिए आधा पेपर आपका कट रहा है। तो अभी जितना फिलहाल क्वेश्चन दिख रहा है उसको पहले डिस्कस कर लेते हैं, फिर जो अभी कट रहा है फिर उसको डिस्कस करना शुरू करेंगे। एक सौ सत्तासी नंबर पर देखिए क्वेश्चन आया हुआ है, ऊपर देखिए विजयनगर का सबसे महान शासक था। तो विजयनगर का सबसे महान शासक कौन था? तो जानते रहिएगा विजयनगर का सबसे महान शासक था कृष्णदेव राय। कृष्णदेव राय देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर ए, तो ए नंबर को हम क्लिक कर देंगे। एक सौ अट्ठासी नंबर देखिए क्वेश्चन आया है, हर्षवर्धन किस स्थान पर पांचवें वर्ष दान पुण्य करता था? तो जानते रहिएगा वो स्थान है प्रयाग। प्रयाग देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर बी, तो बी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। सौ नवासी नंबर देखिए क्वेश्चन आया है, प्लासी के युद्ध के समय बंगाल का नवाब कौन था? तो जानते रहिएगा प्लासी के युद्ध के समय बंगाल का नवाब था सिराजुद्दौला। सिराजुद्दौला देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर डी, तो डी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। नब्बे नंबर देखिए क्वेश्चन आया है, आजीवक संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? तो जानते रहिएगा आजीवक संप्रदाय की स्थापना की थी मक्खली गोसाल ने। तो देखेंगे कहाँ ऑप्शन आया है, देखिए यह ऑप्शन नंबर बी में देखिए है मक्खली पुत्र गोसाल, तो बी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। एक सौ इक्यानवे नंबर पर देखिए क्वेश्चन आया है, मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो जानते रहिएगा मुस्लिम लीग की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी तीस दिसंबर उन्नीस सौ छह को। तो देखेंगे यहाँ ऑप्शन देखिए किसमें आया, देखिए सी नंबर पे है उन्नीस सौ छह, तो सी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट देखिए वो सारे क्वेश्चन आ गए हैं जो अभी तक कट रहे थे। देखिएगा यहाँ पे एक सौ बयासी नंबर पे देखिए क्वेश्चन आया है, महमूद गजनवी ने भारत पर कुल कितनी बार आक्रमण किया था? तो जानते रहिएगा, महमूद गजनवी ने भारत पर कुल सत्रह बार आक्रमण किया था। देखेंगे एक ऑप्शन कहाँ है, देखिए ऑप्शन नंबर सी में आया सत्रह बार, तो सी नंबर को हम क्लिक करें। एक सौ तिरासी नंबर पर देखिए क्वेश्चन आया है, मध्यकालीन दिल्ली की प्रथम महिला शासिका कौन थी? तो जानते रहिएगा, मध्यकालीन दिल्ली की प्रथम महिला शासिका थी रजिया सुल्तान। तो देखेंगे ऑप्शन कहाँ है, देखिए ए नंबर पर है रजिया, तो ए नंबर को हम क्लिक कर देंगे। एक सौ चौरासी नंबर पर देखिए क्वेश्चन आया है, किस मुगल सम्राट ने न्याय की जंजीर लगवाई? तो जानते रहिएगा वो मुगल सम्राट था जहांगीर। जहांगीर देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर सी, तो सी नंबर एक सौ पचासी नंबर पे देखिए क्वेश्चन आया हुआ है, अंतिम मुगल सम्राट कौन था?
हम क्लिक कर देंगे।
तो जानते रहिएगा जो अंतिम मुगल सम्राट था वो था बहादुर शाह जफर। देखेंगे ये कहाँ आया है, देखिए ऑप्शन नंबर बी में है बहादुर शाह जफर, तो बी नंबर को हम क्लिक। तो छियासी नंबर देखिए क्वेश्चन आया हुआ है कि गांधी जी ने 1919 में किसके विरोध के लिए सत्याग्रह सभा की स्थापना की?
कर देंगे।
तो जानते रहिए गांधी जी ने 1919 में रोलेट एक्ट, ये एक्ट था, कानून बनाया गया था अंग्रेजों के द्वारा, तो रोलेट एक्ट के खिलाफ उसके विरोध में सत्याग्रह सभा की स्थापना की थी। ये देखिए ऑप्शन कहाँ आया है, ये ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी, तो बी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। तो बानवे नंबर पे देखिए क्वेश्चन आया हुआ है, वास्को डिगामा चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में भारत के किस स्थान पर पहुंचा गया? तो जानते रहिएगा जो वास्को डिगामा था वो चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में कालीकट पहुंच गया। तो कालीकट स्थान का नाम है। देखेंगे यहाँ देखिए ऑप्शन कहाँ है, देखिए आया ऑप्शन नंबर बी में कालीकट, तो बी नंबर को क्लिक कर देंगे। तो तिरानवे नंबर पर देखिए क्वेश्चन आया है, महात्मा गांधी ने सत्याग्रह का प्रयोग सर्वप्रथम कहाँ किया था? तो जानते रहेगा महात्मा गांधी जी ने सत्याग्रह का सर्वप्रथम प्रयोग किया था दक्षिण अफ्रीका में। वहां रंग भेद की जो, जो भी मैटर चल रहा था उसको सॉल्व करने के लिए उन्होंने इसका प्रयोग किया था। देखिए ये ऑप्शन कहाँ है, देखिए ऑप्शन नंबर डी में है, तो डी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। सौ चौरानवे नंबर देखिए क्वेश्चन आया है, भारत का प्रथम वायसराय था, तो भारत का जो प्रथम वायसराय था वो कौन था? तो जानते रहिएगा भारत का जो प्रथम वायसराय था वो था लॉर्ड कैनिंग। लॉर्ड कैनिंग देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर ए, तो ए नंबर को क्लिक कर देंगे। एक सौ पंचानवे नंबर देखिए क्वेश्चन आया हुआ है, poverty and un British rule in India, ये पुस्तक का नाम है poverty and un British rule in India. इसके लिख-, लेखक कौन है, किसने लिखा था इसको? तो जानते रहिएगा poverty and un British rule in India नामक पुस्तक जो लिखा था वो लिखा था दादा भाई नौरोजी ने। तो देखेंगे ऑप्शन कहाँ आया है, देखिए ऑप्शन नंबर बी में आया है दादा भाई नौरोजी, तो बी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। एक सौ छियानवे नंबर देखिए क्वेश्चन आया है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? तो जानते रहिएगा रामकृष्ण मिशन, जो रामकृष्ण मिशन है इसकी स्थापना की थी स्वामी विवेकानंद जी ने। तो देखें ऑप्शन कहाँ है, ऑप्शन नंबर बी में, तो बी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। एक सौ सत्तानवे नंबर देखिए क्वेश्चन आया है, अभिनव भारत नामक गुप्त गुप्त क्रांतिकारी संगठन का संस्थापक कौन था? देखिए ऑप्शन ए में है खुदीराम बोस, बी नंबर पर देखिए है प्रफुल्लचारी, सी नंबर पर देखिए है वी डी सावरकर और डी नंबर पे आया है सचींद्र सान्याल। तो जानते रहिएगा अभिनव भारत नामक जो गुप्त क्रांतिकारी जो संगठन था उसके संस्थापक थे वी डी सावरकर। तो वी डी सावरकर सी नंबर पे आए हैं, तो सी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। एक सौ अट्ठानवे नंबर देखिए क्वेश्चन आया हुआ, अलीगढ़ आंदोलन के संस्थापक कौन थे? तो जानते रहिएगा अलीगढ़ जो आंदोलन हुआ था उसके जो संस्थापक थे वो थे सर सैयद अहमद खां। और देखिए ये कहाँ आया है, देखिए ऑप्शन नंबर देखिए डी में आया है सर सैयद अहमद खां, तो डी नंबर को हम क्लिक कर देंगे। एक सौ निन्यानवे नंबर देखिए क्वेश्चन है, चौरी चौरा की घटना घटित हुई थी। तो चौरी चौरा की घटना कब घटित हुई थी? तो जानते रहिएगा चौरी चौरा जो घटना घटी थी वो 5 फरवरी 1922 को घटी थी। देखिए कहाँ है ऑप्शन, देखिए आया है ऑप्शन नंबर ए, तो ए नंबर को हम क्लिक कर देंगे। लास्ट क्वेश्चन देखिएगा आया है दो सौवां नंबर, देखिएगा यंग इंडिया नामक समाचार पत्र का संपादन किया। तो यंग इंडिया नामक जो समाचार पत्र था उसका संपादन किसने किया? तो जानते रहिए उसका संपादन किया था महात्मा गांधी जी ने। देखिए कहाँ है ऑप्शन, ऑप्शन नंबर ए, तो ए नंबर को हम क्लिक कर देंगे। तो मैं भी आपको आइडिया लग गया होगा कि कैसे क्वेश्चन आपके सेट किए जा रहे हैं। इसमें अगर सारी चीजें आपको क्लियर हो रही हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और आप कमेंट जरूर करें कि वीडियो आपको कैसी लग रही है। चलिए आज कितने रखते हैं। Thank you very much for watching this video.